Hello friends, welcome to my YouTube channel SPMATH CLASSES में। व्यूअर्स, हम बात करने वाले हैं राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय से BEd first year and second year वार्षिक एग्ज़ाम को लेकर के और group D, railway group D exam दोनों एक साथ में छात्रों के हैं। और कई छात्रों ने कमेंट करके पूछा कि सर तीन साल से जो है तैयारी में लगे हैं, ग्रुप डी का एग्ज़ाम दें या बीएड का एग्ज़ाम दें। उनके इन्हीं डाउट को लेकर के हम हमारा ये वीडियो पूरा शुरू से लेकर के लास्ट तक होने वाला है। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना कि जिससे हर एक छात्र को यह जानकारी मिल सके और कुलपति जी को एक ऐसा डिसीजन लेना पड़े जिससे जिन छात्रों का ग्रुप डी का एग्ज़ाम है और बीएड का एग्ज़ाम है, दोनों एग्ज़ाम जो है कि उनके कंडक्ट करवाया जा सके। तो इसके संबंध में यह पूरा वीडियो होने वाला है। यहाँ पे जो है कि आप बीएड का द्वितीय वर्ष का जो है कि टाइम टेबल देख सकते हैं। जो छात्र द्वितीय वर्ष में है अर्थात सेकेंड ईयर में है, उन छात्रों का जो एग्जाम है दस नौ दो हज़ार बाईस से बारह नौ दो हज़ार बाईस और तेरह नौ दो हज़ार बाईस को तीन पेपर ही जो है कि फाइनल ईयर में होता है। तो तीनों पेपर दस, बारह और तेरह तारीख को जो है कि इनका एग्ज़ाम है। यहीं पे अगर प्रथम वर्ष का एग्ज़ाम देखा जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं इनका जो एग्ज़ाम है ये चौदह तारीख और पंद्रह, सोलह, उन्नीस इसी प्रकार से एग्ज़ाम जो है कि प्रथम वर्ष का शुरू हो रहा है और एग्ज़ाम जो खत्म हो रहा है वह तीस नौ दो हज़ार बाईस तक जो है कि एग्ज़ाम खत्म हो रहा है। तो इसमें इसके बीच में जो है कि चौदह से लेकर के तीस के बीच में प्रथम वर्ष के जो बीएड फर्स्ट ईयर में है और जो छात्र बीएड सेकेंड ईयर में है उन छात्रों का जो है कि दस से लेकर के तेरह के बीच में जो है कि कई छात्रों का जो है कि जो बीएड प्रथम वर्ष में है और बीएड द्वितीय वर्ष में है, इन छात्रों का ग्रुप डी का एग्ज़ाम है, रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम है, जिनका रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम और बीएड का एग्ज़ाम दोनों एक साथ में है। कुछ छात्र जो है कि तीन साल चार साल से तैयारी में लगे हुए हैं जो है कि ग्रुप डी के लिए, और उन छात्रों का कहना है कि सर हम लोग एग्ज़ाम कैसे दें, बीएड का एग्ज़ाम छोड़ दें या रेलवे का एग्ज़ाम छोड़ें। रेलवे के एग्ज़ाम में जो है कि तीन और चार साल से पहले से लगे हुए हैं, तो हम क्या करें। तो यहाँ पे देख लीजिए कि जो छात्र बीएड प्रथम वर्ष में है, बीएड फर्स्ट ईयर में है, वे छात्र जो है बीएड फर्स्ट ईयर में हैं जो छात्र, वे छात्र जो है कि अगर पेपर छोड़ेंगे तो वे बैक पेपर डाल करके किसी भी तरह से बैक पेपर डाल करके निकलने की एक संभावना तो उनके पास है। और सेकेंड ईयर के जो छात्र हैं अगर वे पेपर छोड़ते हैं, आगे आने वाले समय में जो है कि उनकी वैकेंसीज आ जाएगी तो उससे भी वो छूट सकते हैं। तो ऐसे में सेकेंड ईयर के छात्र तो ऐसा नहीं कर सकते जो छात्र फाइनल ईयर में है। इसमें एक चीज़ यूनिवर्सिटी अगर डिसीजन ले तो ये हो सकता है कि जो है कि चौदह से लेकर के तीस तक इनका पेपर है जो बीएड फर्स्ट ईयर में है, और जो है कि उनका है कि दस से लेकर के तेरह तक जो बीएड सेकेंड ईयर में है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए यूनिवर्सिटी को एक दिन और डेट दे देना चाहिए। और जिन छात्रों का, जैसे जो छात्र यहाँ पे चौदह से लेकर के तीस के बीच में जिनका एग्ज़ाम है, अगर वे एग्ज़ाम के दिन उनका ग्रुप डी का एग्ज़ाम पड़ जाता है, रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम पड़ जाता है, तो वह छोड़ दें और उसके बीच में उसके बाद अर्थात तीस नौ के बाद जो है एक कोई डेट फिक्स कर दें, एक अक्टूबर या दो अक्टूबर को, उस दिन जो है कि कम कम संख्या में छात्र होंगे, उनका एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिया जाए और उस दिन उनको एग्ज़ाम देने का मौका मिला, मिल जाए। क्योंकि ग्रुप डी के लिए जो छात्र हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में तो छात्र होंगे नहीं, इनका एग्ज़ाम जो है कि यूनिवर्सिटी कंडक्ट करवा सकती है, अर्थात पूरा एग्ज़ाम खत्म होने के एक या दो दिन बाद में जो है अक्सर उन्हीं छात्रों का एग्ज़ाम छूटेगा जो छात्र ग्रुप डी के एग्ज़ाम में व्यस्त रहेंगे। तो यूनिवर्सिटी को ऐसी एक नोटिस निकालनी चाहिए और ऐसे छात्रों के लिए जो है कि स्पेशल व्यवस्था करना चाहिए कि इनका एग्ज़ाम जो है कि सभी पेपर जब खत्म हो जाएंगे उसकी एक या दो दिन बाद हम जिन छात्रों का ग्रुप डी का एग्ज़ाम है, रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम है, उनका एग्ज़ाम जो है कि उस डेट को करवा लेंगे, उसके बाद हम किसी भी तरह का मौका नहीं देंगे। इसके बारे में यूनिवर्सिटी को ऐसा विचार करना चाहिए, हमारा मत है। तो यूनिवर्सिटी को अपने विचार करेंगी और यूनिवर्सिटी फैसला लेगी। तो सभी छात्र जो है जब तक नोटिस नहीं आ जाता तब तक किसी भी तरह का कोई अफवाह नहीं है। हम इसके संबंध में ऐसा कहा जा रहा है कि अगर यूनिवर्सिटी को ऐसी सूचना दी जाएगी तो यूनिवर्सिटी के कुलपति जी जरूर ऐसी कुछ व्यवस्था छात्र हित में करेंगे कि जिससे ग्रुप डी का भी छात्र एग्जाम दे सके और बीएड का भी जो है कि छात्र एग्जाम दे सके, जिससे कि दोनों की तरफ उनका भविष्य जो है कि बना रहे। हम आशा करते हैं आप सभी छात्र जो है पूरा वीडियो देखे होंगे। आप सभी छात्र इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि कुलपति जी के पास ये सूचना पहुंचे कि ग्रुप डी और बीएड का जो वार्षिक एग्जाम है दोनों एक साथ में हो रहा है। उसके लिए वे एक डेट फिक्स डेट फिक्स करें जब एक एग्ज़ाम खत्म हो जाते हैं, अर्थात तीस नौ दो हज़ार बाईस के बाद ही मान लीजिए खत्म एग्ज़ाम हो जाते हैं, तो उसके एक दिन बाद अर्थात एक अक्टूबर को जो है कि एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिया जाए, जिससे कि दोनों तरफ छात्रों का भविष्य बना रहे। जो छात्र बीएड का एग्ज़ाम देंगे दे लें और जो छात्र ग्रुप डी में अर्थात जिनका ग्रुप डी का एग्ज़ाम छूट रहा था उधर ग्रुप डी का एग्ज़ाम दे लें, और इस तरफ जो है कि इसके एक दिन बाद अर्थात अगर एक अक्टूबर को करवा दिया जाता है तो उस दिन इनका जो है कि बीएड का एग्ज़ाम दे सकें, जिससे किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत किसी भी छात्र को ना होने पाए। हम आशा करते हैं आप सभी छात्र ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।